बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ खाना मानसा शहज़ादी, Gohar Publishers में खुशामदीद। हमारा स्लोगन है redefining the geography of education through digital resources for conceptual learning. Dear teachers and students, हम Gohar Skill Up series math prep class पढ़ रहे हैं और आज हम इसका एक बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे जो कि है टाइम। अब सब बच्चे अपनी किताब खोलेंगे और इस किताब पर हमें नज़र आ रहा है टाइम। यस, आज हम टाइम के बारे में पढ़ेंगे। यहाँ पर दो बॉयज़ आपको नज़र आ रहे हैं, ठीक है। पहले इनको गौर से देखें, मुझे बताएं कि इनमें से चल कौन रहा है और दौड़ कौन रहा है। यस, ये लड़का चल रहा है, he is walking, and this one he is running. Yes, वो दौड़ रहा है। He is slower, ये स्लोली स्लोली चल रहा है, वॉक कर रहा है। He is faster, वो बहुत तेज दौड़ रहा है। He will reach school later, वो बाद में स्कूल जाएगा। He will reach school earlier, वो जल्दी जल्दी जो भागेगा वो जल्दी जल्दी स्कूल पहुंच जाएगा। तो यहाँ पर हमने टाइम को मैनेज भी करना है। फॉर एग्जांपल, अगर आपको लेट हो रहे हों तो हम क्या करेंगे, फास्टर स्कूल आएंगे। और अगर हमारे पास अभी टाइम होगा, 15-20 मिनट होंगे, तो हम क्या करेंगे, आहिस्ता आहिस्ता स्कूल आएंगे। तो इसके साथ हम यहाँ पर देखते हैं टू ऑब्जेक्ट्स हैं। हम्म, पहले हम ये इसकी स्टेटमेंट पढ़ते हैं। A car and a aeroplane are taking passengers to Karachi from Lahore, which will reach earlier and which will reach later, which is faster and which is slower. अब यहाँ पर दो हैं। अब अगर आप जहाज़ पर सफ़र करते हैं और एक कार पे सफ़र करते हैं तो मुझे बताएं फास्टर क्या है, कार और एरोप्लेन। यस, एरोप्लेन फास्टर है then car के। तो यहाँ पर दो ऑब्जेक्ट्स हैं, हम इसमें से देखते हैं फास्टर कौन सा है और स्लोअर कौन सा है। यस, ये है स्लो और ये है फास्टर। यस, और आज हमने ये एक्टिविटी भी यहाँ पर मुकम्मल की है। हम्म, अब हमारे पास इस पेज के ऊपर हमें टाइम के बारे में बताया गया है। यहाँ पर टाइम हम किस तरह से देखेंगे, ये है हमारी शॉर्ट हैंड और ये है लॉन्ग हैंड। शॉर्ट हैंड किसको शो करता है, आवर्स को, और लॉन्ग हैंड मिनट्स को शो करता है। अब जो शॉर्ट हैंड है वो है फाइव पे और जो लॉन्ग हैंड है वो है ट्वेल्व पे। तो टाइम क्या हुआ है? Five o'clock five o'clock अब हम नीचे देखते हैं। शॉर्ट हैंड है वन पे, लॉन्ग हैंड है ट्वेल्व पे। टाइम क्या हो गया है? One o'clock one o'clock. Short hand three पे है, लॉन्ग हैंड ट्वेल्व पे है। सो टाइम क्या हो गया है? Three o'clock three o'clock. Short hand six पे है, लॉन्ग हैंड ट्वेल्व पे है। टाइम क्या हो गया है? हम्म six o'clock six o'clock six o'clock. अब यहाँ पर देखते हैं, शॉर्ट हैंड है इलेवन पे और लॉन्ग हैंड है ट्वेल्व पे, तो हमारे पास टाइम क्या हुआ है? Yes, eleven o'clock eleven o'clock. और अब हम अपनी क्लास में लगे हुए क्लॉक पर टाइम देखना सीखेंगे कि यहाँ पर देखो सारे बच्चे गौर से, शॉर्ट हैंड कहाँ पे है? हम्म और लॉन्ग हैंड? यस। और अब आपकी क्लास में जो टाइम हुआ है वो आप मिलकर एक दूसरे से पूछेंगे और बताएंगे। डियर टीचर्स, इस पेज के लास्ट पे आप लोगों के लिए इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं। Show the students time on the clock. बच्चों के सामने क्लास में मौजूद जो क्लॉक है उसके मुताबिक बच्चों को टाइम बताने की प्रैक्टिस करवाएं और साथ ही साथ बच्चों को गाइड करें कि हम टाइम किस तरह से देख सकते हैं। अब हम यहाँ पे क्लॉक्स को देखकर टाइम लिखेंगे। जैसा कि शॉर्ट हैंड है थ्री पे और लॉन्ग हैंड है ट्वेल्व पे, तो यहाँ पे टाइम हो गया है थ्री ओ क्लॉक। यहाँ पर शॉर्ट हैंड है टेन पे, लॉन्ग हैंड है ट्वेल्व पे, तो टाइम क्या हो जाएगा? यस, टेन ओ क्लॉक। यहाँ पे शॉर्ट हैंड है सिक्स पे, लॉन्ग हैंड है ट्वेल्व पे, तो टाइम क्या हो गया है? सिक्स ओ क्लॉक। यहाँ पे शॉर्ट हैंड है फोर पे, लॉन्ग हैंड है ट्वेल्व पे, हमारे पास टाइम क्या हो गया है? फोर ओ क्लॉक। शॉर्ट हैंड है टू पे, लॉन्ग हैंड है ट्वेल्व पे, टाइम हो गया है टू ओ क्लॉक। शॉर्ट हैंड है फाइव पे, very good, and long hand twelve पे। अब मुझे बताओ क्या टाइम हो गया है? फाइव ओ क्लॉक।
और यहाँ पे गौर से देख के बताओ। हम्म इलेवन ओ क्लॉक, ज़बरदस्त, वेरी गुड। ये भी बताओ मुझे। हम्म ये है सेवन ओ क्लॉक, वेरी गुड। और यहाँ पे टाइम बताओ मुझे क्या हो गया? हम्म एट ओ क्लॉक, वेरी गुड। आप लोगों ने बहुत आसानी से टाइम को देखना सीख लिया है और हमने आज यहाँ पे क्लॉक को देखकर टाइम भी लिखा है।